हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है GMrc की तरफ से। यहाँ पे लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकाला गया है। अब इस कंपनी के बारे में बता देता हूँ, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर वर्क करती है और गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के अंदर ये काम करती है, ठीक है। बेसिकली एक मेट्रो प्रोजेक्ट चल रहा है गुजरात के अंदर, उसके अंदर ये वर्क कर रही है, तो उसी के अंदर यहाँ पे वैकेंसी को रिलीज़ किया गया है। नोटिफिकेशन कल रात को ही पोस्ट आउट किया गया है, तो आज मैं आपके सामने यहाँ पे ये लेके आया हूँ। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना, बिल्कुल मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा अप्लाई करने का। यहाँ पे एक रुपये भी आपको पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म यहाँ पे आपके लिए रहने वाला है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे रहने वाला है। उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ मेरे भाई, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जब भी आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसे बेहतरीन वीडियो बनाने का। और कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी ब्रांच और अपने ट्रेड को ज़रूर से मेंशन कर देना, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले, इनडायरेक्टली आप सभी को फ़ायदा हो। और मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर सारे लिंक दे रखे हैं, टेलीग्राम चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, आप सबको ज्वाइन कर लेना। इसका कोई सर्विस चार्ज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी लोगों के लिए रहने वाले हैं। वहाँ पे आपको मैक्सिमम जॉब्स अपडेट देखने को मिलेगा, इसलिए बार बार कहता हूँ ज़रूर से जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ग्रुप जल्दी से जल्दी फिल हो जाते हैं, फिर आप कहते रहते हैं कि सर हम ज्वाइन नहीं कर पाए। तो कमेंट बॉक्स में सारे लिंक दे रखे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको मैं लिंक्डइन का, टेलीग्राम चैनल का लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। वैसे मैंने सारे लिंक दे रखे हैं, एक और चेकआउट कर लेना। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो यहाँ पे आईटीआई वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बी बीटेक वाले कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप एलिजिबल रहेंगे। बस यहाँ पे आपका वॉक इन इंटरव्यू होगा, कोई आपका एग्जाम एग्जाम नहीं होने वाला। वॉक इन इंटरव्यू के बेस पे ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। सबसे बड़ी बात है कि इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। अप्लाई जरूर करना, प्रोसेस आपको मैं समझाऊंगा, उस प्रोसेस को देखते हुए आप आराम से अप्लाई कर देना। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने डायरेक्टली पीडीएफ डाउनलोड कर ली है। पीडीएफ का लिंक, अप्लाई लिंक, दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाके चेकआउट कर सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं आप मोबाइल के थ्रू। इसमें कोई लैपटॉप कोई पीसी नहीं चाहिए, एक रुपये भी आपको यहाँ पे पे नहीं करना, फ्री का ये फॉर्म आपके लिए रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वैकेंसी आपके लिए आ रखा है Gujarat metro rail corporation limited की तरफ से, GMrc की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया है। यहाँ पे आपका कोई एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्टली आपका इंटरव्यू के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। 25 मई को यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है, लेटेस्ट नोटिफिकेशन है। और ऐसे ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए और आप वीडियो के लिए डायरेक्टली अप्लाई कर पाओ।
यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर दे रखा है। यहाँ पे देख पा रहे हैं जो वैकेंसी निकाला गया है recruitment notification for various post of civil department में वैकेंसी आपके यहाँ पे रहने वाला है। तो बेसिकली आपको जो वैकेंसी देखने को मिलेगी सिविल डिपार्टमेंट की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। अगर आपने आईटीआई किया है, डिप्लोमा किया है, बी बी टेक किया है सिविल के अंदर या फिर इससे रिलेवेंट ब्रांचेस के अंदर, तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी आपके यहाँ पे देखने को मिलने वाली है, मतलब कि यहाँ पे आपका कॉन्ट्रैक्ट चलेगा, ये रेगुलर वैकेंसी नहीं है। मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट जब तक चलेगा जब तक यहाँ पे दे रखा टाइम पीरियड भी इन्होंने यहाँ पे स्टैंडर्ड टाइम पीरियड यहाँ पे इन्होंने फिक्स कर दिया है। थ्री टू फाइव ईयर का आपका कॉन्ट्रैक्ट चलने वाला है, ठीक है। मतलब कि आपको तीन से पाँच साल आपको काम करने का मौका यहाँ पे मिलने वाला है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इन्होंने चार्ट मेंशन किया है, सीरियल नंबर, पोस्ट क्या रहेगा, पे स्केल क्या रहेगा, number of vacancy, education qualification, experience और यहाँ पे आपका एज लिमिट क्या मेंशन कर दिया गया है। बेसिकली यहाँ पे एक्सपीरियंस वालों के लिए भी वैकेंसी निकाली गई है। हम उन वैकेंसी को डिस्कस नहीं करेंगे जिसमें दस, बारह, पंद्रह, अठारह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपका कोई जान पहचान का है, ठीक है, आपको कोई रिलेशन में लगता है तो आप उनको वीडियो सजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं एडिशनल जनरल मैनेजर का वैकेंसी है। यहाँ पे बी बी टेक सिविल में कर रखा है, एम ई एम टेक कर रखा है एनवायरनमेंट के अंदर, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अट्ठारह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। कोई जान पहचान का वीडियो सजेस्ट कर सकता है, एक लाख से लेकर दो लाख साठ हज़ार सैलरी आपका यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे next vacancy additional general manager के लिए यहाँ पे भी सेम रहने वाला है। तो अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक किया सिविल के अंदर, पीजी डिप्लोमा किया है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री सेफ्टी के अंदर, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सेफ्टी डिपार्टमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगला जो वैकेंसी आपके लिए आ रहा है जॉइंट जनरल मैनेजर सिविल का वैकेंसी है। यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक या सिविल में अप्लाई कर सकते हैं, सोलह साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। हम बात करते हैं मुद्दे पर आते हैं मेन, ठीक है, कि अपने लिए कौन सी वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। जूनियर इंजीनियर का भी वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी निकाली गई अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर। यहाँ पे देख पा रहे हैं असिस्टेंट मैनेजर का वैकेंसी की बात कर लेते हैं। Civil track operation and maintenance contract basis पे आपके यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे जब आपकी सैलरी बैठती है पचास हज़ार से लेके एक लाख साठ हज़ार तक सैलरी है। नंबर वैकेंसी एक है। बी बी टेक अगर आपने किया सिविल के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, तो आप अपना अकॉर्डिंगली इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। पाँच साल का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए सिविल डिपार्टमेंट के अंदर और आपने बी बी टेक की अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट थर्टी टू ईयर यहाँ पे दे रखा है। अगली जो वैकेंसी है असिस्टेंट सेक्शनल इंजीनियर का वैकेंसी है, ठीक है। Civil track operation and maintenance का आपका रहेगा, ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहने वाला है। पैंतीस हज़ार से लेके एक लाख दस हज़ार आपका यहाँ पे सैलरी बैठेगा। दो सेल, दो नंबर वैकेंसी यहाँ पे निकाला गया है। यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है देख पा रहे हैं, यहाँ पे डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने बोला है कि डिप्लोमा अगर आपने सिविल में किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। पाँच साल के यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं टनल के अंदर, मेट्रो स्टेशन के अंदर, डिपॉजिट के अंदर, तो ये सारी चीज़ों के अंदर एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है।
बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट के बारे में। अट्ठाईस साल एज लिमिट दिया गया है। जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी भी यहाँ पे निकाला गया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं तैंतीस हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक आपका सैलरी बैठेगा। नंबर वैकेंसी दो है। अगर आपने डिप्लोमा के सिविल के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। अट्ठाईस साल एज लिमिट दी गई है। बेसिकली यहाँ पे अच्छी वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। मेंटेनर का वैकेंसी है, ठीक है। सिविल के अंदर बीस हज़ार से लेकर साठ हज़ार रुपये आपका सैलरी बैठेगा। दो नंबर वैकेंसी है। अगर आपने आईटीआई किया और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है मेंटेनेंस के अंदर, सिविल स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है, टनल के अंदर, मेट्रो स्टेशन के अंदर, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट आपका यहाँ पे अट्ठाईस साल एज लिमिट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सिविल के अंदर भी आपके लिए ही वैकेंसी यहाँ पे रहने वाला है। बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे जो वैकेंसी रहेगा आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगा, इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। कॉन्ट्रैक्ट कब से कब तक चलेगा, तीन से पाँच साल मिनिमम आपका कॉन्ट्रैक्ट चलेगा। और उसके बाद आपकी परफॉर्मेंस डिपेंड करती है कि आप कितना बढ़िया काम करते हैं, उस पर ही डिपेंड रहने वाला है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहेगा। देखिए यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो आपका on the basis of interview यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ पे जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको इंटरव्यू के लिए यहाँ पे कॉल लेटर आएगा, then फिर इंटरव्यू होगा, then फिर उनका सिलेक्शन यहाँ पे आपके लिए होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको इकतीस मई से पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है। तो मैं आपको अप्लाई का प्रोसेस भी बताने वाला हूँ, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पे मिसलिनियस में ये देख सकते हैं, ठीक है। Time and date and interview यहाँ पे देख पा रहा है। Call letter for interview will be issued shortlisted applicant indicating time, date and venue of the interview. जो शॉर्टलिस्टेड होंगे उन्हीं को ही मेल आ जाएगा, उनको पता चल जाएगा कि उनका वेन्यू क्या रहने वाला है, इंटरव्यू कौन सी डेट को है, कब इंटरव्यू उनका होने वाला है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि अप्लाई कैसे करना है। देखिए मैं आपको अप्लाई लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराऊंगा, आपको डायरेक्टली उस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे अप्लाई now नाम से आपको मिल जाएगा, तो आपके सामने एक टैब ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब आपको यहाँ पे इस फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। कैसे फिल करना है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देख पा रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल आपको डाल देनी है। नॉर्मल सा है यार, full name, date of birth, age क्या रहेगी, category, email address, mobile number, home town, native place, आपका लैंग्वेज क्या है, ठीक है, मदर टंग, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद आता है पोस्ट अप्लाइंग फॉर, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है वो पोस्ट डाल देना है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको ध्यान में रखना है, जो नोटिफिकेशन मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और उसके एडवर्टाइजमेंट नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना है। Then फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि current address, permanent address, same as a current address डालेंगे तो ये यहाँ पे परमानेंट एड्रेस पे यहाँ पे छप जाएगा वापस से। एक्सपीरियंस डिटेल आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अगर आपको कोई और ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो प्लस वाला आइकन पे आप फिर से वापस से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं Name of metro rail company आपको यहाँ पे डाल देना है। रेल में अगर एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। Then फिर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको यहाँ पे अपलोड इमेज कर देनी है, आपकी जो इमेज है, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना जो देख पा रहे हैं attach your resume, pay slip और अदर डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अटैच कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे आता है एजुकेशन डिटेल। एजुकेशन डिटेल के अंदर आपको यहाँ पे फिल आउट कर देना है। Then फिर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा I agree. उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई now वाले बटन पे क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। सिंपल सा प्रोसेस रहने वाला है। अगर आपको कुछ डाउट आता है, कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका भाई आपका इंस्टेंट रिप्लाई दे देगा। अप्लाई जरूर कर देना अगर आप यहाँ पे सूटेबल बैठते हैं, एलिजिबल एलिजिबल होते हैं तो, क्योंकि यहाँ पे फ्री का फॉर्म है, आपको एक रुपया पे नहीं करना है। अपने दोस्तों में वीडियो को जरूर से शेयर कर देना ताकि आपका भी भला हो सके, मेरा भी हो सके और जिनको वीडियो मिल रहा है उनका भी हो सके। ऑल the very best, जय हिंद।